सिर्फ चीजों को ही नहीं, यादू को भी सम्हालना होता है, जैसा कि मैं करती हूँ। यूपी बत्तिस, जिन्दगी जिन्दाबाद की टाइरी में, हर पन्ना कुछ नया चलता सा सम्हाले हुए है। यूपी बत्तिस, जिन्दगी जिन्दाबाद में, हर सफर कहीं पहुँचने की जलदी ही नहीं होता, हर सफर एक याद भी होता है, तो उठा लिये हैं बस्ते और नाप रहे हैं कुछ नए रस्ते. हाल फिलाल ही होली गुजरी है, रंग बिखरें, पर परिवार कुछ यहां, कुछ वहां, तो तुवहार पर घड़ नहीं छोड़ा जाता है, ऐसा कहा गया था, पर साटेडे संडे तो अपना था, इसलिए बस निकल पड़े हैं। मुझे लग रहे हैं कि मुझे सोने को मिल जाए तो बहतर होगा। मापापा हमसे पहले निकल चुके हैं और शायद पहुच भी जाएंगे जल्दी और दो घंटे हैं हम लेट। और आज यूजवल इन लोगों के उपर नहीं सारी परची फटेगी मुझे क्योंकि कहा जाएगा इसकी व्लॉगिंग के चक्कर में हम लेट हुए। क्या खाना है। क्या है। क्या है। सुई। ये। गुंडी गुद मॉर्निंग। चोटी। गबशप मारते लोकेशन का आनंद लेते और अपने अपने एक्सपीरियंस को सांझा करते हुए सफर का मजा ले रहे। अरे हां और एक फेवरिट बात तो मैं बताने ही भूल गई। खाना बहुत लाजवाब था। तो एक्जाक्ली जा रहे हैं हम काट गुदाम और स्टे करेंगे हलदवानी में। वहां पर हमें दर्शन करने हैं शीतला माता मंदर के जी हां। हम लोग घर से निकल पड़े हैं शीतला माता मंदर के दर्शन के लिए एक बहुत छोटी सी लेकिन बहुत इंट्रूस्टिंग ट्रप है। बने रहे हैं अंत तक देखिए हो सकता है कुछ नया सांजा कर पाऊं। और शायद मेरी थोड़ी पहुत जो आजकल कलाकारी चल रही है वीडियो ग्राफी की आपको पसंद आए। आगे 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 अभी लिखाते हैं वह भी है हमाशू। हमाशू आगे। वहू। तो व्यू तो व्यू अच्छा है मुझे क्लीन भी दिख रहा है अच्छा लग रहा है मुझे आगे। और मैं फिर्ट से ताफ रही है। रिजॉट हम लोगों का प्री बुग था जिसकी वज़े से कोई दिक्कत नहीं हुई हम बहुत आसानी से वहां पर पहुँचके ममा पापा पहले से पहुँच रखके थे तो वहां जाने के बाद सबसे रदा एक्साइटमेंट थी उन्हें देखने की। पहुच रखके थे बहुत अच्छी है। अपनी अपनी बाते और गप मारने में बजी। किस की चावी बोल रहा भाई। तुने रखी है न कोई है नहीं। अब भूल यूपी बत्तेश जिंदी की जिन्दाबाद बोल। यूपी बत्तेशं जिंदाबद पी ठीचहे मल लोड़ा जाना अब डढ़ा हो जाएगा जबूल। की के का ख़पर भी तोड़ देगा सौल जया। लेपी जौल। की यहां पर पद खेल्याद को अजदीश यहां पर पद्केल्याट आम बहुरा गया है यहां एक यह नहीं है किसे कह सिखा आपको बिच्छा नहीं है किसे चाहिए आपको बीटर वीव दिखा ना कितना व्यूटिफल यह देख उड़ का देखो एसी जगह पर बज्डाया है इंसान चीनी वीनी परोसी से मांग लो जाड़ी खड़ी करने जगह है कि इन से बूछों इनकी लड़की है कि नहीं है कंसे कम तेरा सफुराज रहेगा तो मैं आने को तो आपको यह सिखाओ के बच्छों को यहीं से फांद के गए हो और यहां दे रागव ने रास्ता इजाद की है मैं आप यहांट जो अगए हैं यह बहुत ही प्यारी प्रापरटी है जगह बहुत अच्छी है लॉन एरेया बहुत अच्छा है आसपास जो जगह है वो भी देखने लाएक हर एंगल से आप एक निया व्यू देख सकते हैं सब अपनी अपनी बाते और गप मारने में बुझी अब फोटो किरता हुआ है अब दो अब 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 इस अब बुटिफुल बेस्ट मॉणनि और पहारी जाए जो कुछ वी को का मात भाणन दो दो के अचाई है। कैसे हो लूवर रागाव। भिर बताने जो टो हुआ जो पूपता है कि तो माँपना ज्यान दे जान देज साए। कुछ कर दो कर दो कर दो कि दो कि अचाई जारे इसे सुखें रिजान तब पापा के साथ हो गाड़ी है काड़ी नाहित जाहत जाए भीचारा है आइसे कोच्क की अने गाड़ी भी यजे साफ करके बैख ने चाहिए अन्य हूछ है भीर्फ को असला कि बाद में लों खाले वी लिया जाए है बोलो शीतला माता की जैर जहां से हम ठेरे हुए हैं वहां से मंदर की दूरी कुल 15 या 18 किलो मीटर है शीतला माता को जो मंदर है वो हलदवानी से लगबक 7 किलो मीटर दूर है नैनेताल रोड पर काटगुदाम नाम की जगे में है मंदर एक पहाड की चोटी पे बना हुआ है जो रोड से भी 10-15 मिनिट की उपर चड़ाई पर स्थित है अमोमन देखा जाए तो उतराखन को आजकल ट्रावल के एरियास के लिए अगर देखा जाए तो पहली चोईस माना जाता है भीड भी कुछ उसी तरीके से थी बहुत जादा क्राउड़ी है बहुत जादा नॉइज और पॉलुशन भी हमें मिला काटगुदाम और हल्दवानी में तो मैं मंदर की बात कर रही हूँ कि प्रकृती की गोद में बैठी हुई है मा सुन्दर कहानियों मान ने ताओं से सजा हुआ है मंदर और चारू तरफ हर्याली ही हर्याली है तो रास्ता तै करते करते कोहश्टे की गागार पे वो है वो है वो है वो है वो है वो है वो दिख रहा है ना उपर देखो बद दिख रहा है वाँ मंदर का गेट उदर रहा है की दर लिखिए पर आप आप पुछ बिशेश प्रगार का संदेश देते हुए नानू को पुछ पंदरा मिनिट की चड़ाई है आधा करते हैं और मंदिर में दर्शन करते हैं जिसकी वज़े से चोटे-चोटे केपिंग्स नहीं जहां पर बहुत सारी मंदर ना तुपी डर लग रहा है फोन चीन के लेगा है तो वापस नहीं करेंगे मता पीता बहुत तावट प्रह्यर प्रह्यर को नहीं मुझे आपने बुड़ा पीका हिसास हो चुका है जटेए जटेए निकल यह त्यास अलग लग लगगी है शीतला माता मंदर की बहुत सी मानिताएं हैं हर साल यहां शद्धालू शीतला माता की दर्शन के लिए दूर दूर से आते हैं और अगर इतिहास के बारे में बात करूँ ना तो बहुत ही अध्भुद है आगे बताती हूँ कि क्या है इतिहास से जुड़ी वो गेहरी सी कहानी कहते हैं कई साल पहले भीमताल नाम की जुड़ी वो गेहरी सी कहते हैं जगे जो न्यानिताल में ही स्तित हैं वहां की पंडित बनारस से जाकर शीतला माता की मूर्ती को वहां से लेकर भीमताल अपनी गाउं में स्थापित करने के लिए ला रहे थे जैसे ही यहां से काट गुदाम रानी बाग जब वो पहुँचे तो बहुत रात हो चुकी थी और वहां से आगे आते समय उस समय पहाडों का रास्ता बहुत कठिन हुआ करता था तो उसनोंने सोचा कि रानी बाग के गुलाब घाटी में ही विश्राम कर लिया जाए। नहीं तब भागी लोगों को उस व्यक्ति के सपनों भरोसा हुआ फिर माता द्वारा आदेशित जगे पर मूर्टी को स्थापत कर दिया गया जो की काड़ गुदाम में शीतला देवी माता के मंदर से विख्यात है तो बोलो शीतला माता की जै आप जैसे ही मंदर परिसर में अंदर जाते हैं तो आपको कुछ प्रमुख भगवानों की मूर्तियां मिलती है उनको देख करके भी आपका मन अतेंथ प्रसन्न हो जाता है जैबसे को जाता हम इस दो जाता है और जाता है और जाता है, जाता है जाता है जड़ी आप जेघुड जेख जाता है कि अज़े लगा अजह आज़े के अज़े चावर। है ऑजने पर्शाग करें थो कि दो हुए आज़ें हुए आज़े ना ज़े उचलारमन आज़े आज़लो आज़े श्युटा आज़े तत्सेली कने लोगा है उचाई पर पहुंच करके जब प्राकृतिक सौंदेर की बीच में मा के दर्शन होते हूं और इतनी अच्छे दर्शन होते हैं कि पंडी जी भी बिलकुल इत्मिनान से दर्शन करने दे रहे हैं कोई जल्दबाजी नहीं है आराम से मा के पास बैठें वैसे तो उनको दिल का हाल पता होता है पर फिर भी दिल का हाल कहें तो एक अलग सा सुकून होता है एक हवन कुंड बना हुआ है बाहर जो काफी गहरा है मंदर परिसर बहुत ही साफ सुत्रा और बेहदा करशक है एक पुराना मंदर है जो कि पुराने पत्थरों से बना हुआ वहाँ पर मंदर के ही साइड में स्थित है जैसा कि आप देख सकते हैं सामने से मैंने उसे क्याप्चर करने की कोशिश करी है हट नुमा जो आकृती होती है यहाँ पर पुराने पत्थरों वाले मंदर में यह मुझे जागिश्वर में भी देखने को मिली जागिश्वर जब गई थी तब भी एक ब्लॉक बनाया था अगर आप चाहें तो उस ब्लॉक को देख सकते हैं उसका लिंक में डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी जब शिव के समख्ष खड़ी होती हूँ तो मेरे अंदर एक अद्भुच शक्ती का संचार होता है ऐसा इसलिए भी हो सकता है क्योंकि मेरा विश्वाज शिव जी पे बहुत जादा है और महादेव हमेशा हाथ पकड़ के आगे मुझे सक्रिय रहते हैं मंदिर परिसर में घूमते घूमते जब मैं पीछे की तरफ मंदिरों के पास पहुंची तो भी मैंने देखा कि सफाई बहुत जादा थी बिलकुल भी मंदिर में कहीं पे भी कोई गंदगी नहीं थी हर चीज बहुत व्यवसित ढंग से रखी हुई थी कुछ लोग जो मानिता के आधार पर घंटियां रखते हैं वो घंटियां बहुत ही वाइबरेशन के साथ जो उनका साउंड था बढ़ा खुब सूरत था हर हर महादेश एक अजीब सा रिलाक्सेशन है यहाँ पर एक मेडिटेशन के लिए भी और आंत्रिक संतोश के लिए भी मंदिर परिसर हमेशा बहुत खुबसुरत होते हैं वो कहीं पर भी प्लेंस में या फिर पहाड में उत्राखन की खासियत यह है कि इसे देव भूमी कहा जाता है इसलिए क्योंकि यहाँ पर सबसे जादा मंदर मिलते हैं इस मंदर में बंदर भी उतने ही है जैसे कि वहाँ पेड़ों पर उच्छनते हैं आप देख सकते हो और किसी चीज में कोई नुकसान नहीं पहुचाते खाने की चीज देखते हैं तो आपके पास खाने के लिए ज़रूर आते हैं तो मेरे पास तो ऐसा कुछ है नहीं अभी ऐसा इनको खिलाने के लिए लेकिन और कोई नुकसान नहीं बाकी घूमना और यहाँ परिसर में आनन्द लेना मेडिटेशन शान्ती बहुत अच्छा लग रहा है शाम का समय है और रात हो रही है आप देख रहे ओपर देखो रोश्नी जाजासी रही है लेकिन दर्शन हो गए ये बड़ी बात है छोटा सा चुप था लेकिन आना और जब तक उनकी कृपा नहीं होगी यहाँ तक पहु मैंने तो यह आननत वहां जाकर लिया और अगर आप आसपास कहीं रहते हैं या कोई विशेश प्रोग्राम बनाते हैं जब आप अपनी डेली लाइफ से हट करके कुछ अलग एक्स्पीरिंस करना चाहते हैं तो मुझे लगता है आध्यात्म से बहतर कुछ भी नहीं हो सकता आनततह जब जीवन के किसी एक पड़ाओ पे आपको अहसास होता है कि सब मिथ्या है सिर्फ इश्वर सत्य है मुझे लगता है शायद ये अभी आपको या जो नहीं मानते भगवान में उतना जादा बहुत गहरी और दार्शनिक बात लग रही होगी पर ये सच है तो मिलती हूँ किसी अनदर व्लोग में तब तक मी प्रतिभा साइनिंग होग